भोजन करते हैं तो हमारे भोजन का क्या होता है, हमारा पाचन तंत्र किस प्रकार कार्य करता है, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी human Digestive system के बारे में, जिसे कहते हैं मानव पाचन तंत्र। तो इसके बारे में आपको बताने जा रही हूँ। So hey guys, this is Shruti here and welcome to you all in my channel. आपको इस वीडियो में मैं आपको इस पाचन तंत्र के बारे में, मतलब मानव पाचन तंत्र के बारे में पूरी डिटेल से जानकारी आपको देने वाली हूँ। तो चलिए यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जब हम भोजन करते हैं तो हमारा, हम मुंह से अपने भोजन करते हैं जिसे माउथ कहते हैं। और फिर यहाँ हमारे जो मुंह में ग्रंथियाँ होती हैं जिसे सलाइवरी ग्लैंड्स कहते हैं, जिसे क्या कहते हैं, लार ग्रंथि। अब यहाँ पे देखिए ये जो हमारा नली के आकार का संरचना है इसे ग्रास नली कहते हैं, इसोफेगस जिसे कहते हैं। ये है हमारा स्टमक, ये है लिवर, ये है गैल ब्लैडर, ये है पैनक्रियाज। इन सभी इन सभी के कार्यों का वर्णन मैं आगे करूंगी अपने वीडियो में। ये है क्या स्मॉल इंटेस्टाइन, ये है लार्ज इंटेस्टाइन, ये है अपेंडिक्स, ये है रेक्टम एंड ये है एनस। तो चलिए आज मैं आ, मैं आ, अपना वीडियो स्टार्ट करती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आ गया हमारा क्या, human Digestive system, मानव पाचन तंत्र। अब देखिए यहाँ पे स्टार्ट हो गया है। तो चलिए यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें जानना ज़रूरी है कि पाचन आखिरकार होता क्या है। तो चलिए यहाँ पे देखिए पाचन के बारे में स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो पाचन क्या होता है, जब हम कोई भोजन करते हैं तो कैसा रहता है, उसमें बहुत सारे हमारे भोजन में संतुलित आहार पाए जाते हैं और जिसमें पोषक तत्व पाए जाते हैं, जैसे प्रोटीन हो गया, विटामिन हो गया, कार्बोहाइड्रेट हो गया, ये सभी क्या हुआ हमारे भोजन में पाए जाते हैं। जब ये सब पाए जाते हैं तो इसे क्या कहते हैं, जटिल भोजन कहते हैं, जिसमें बहुत सारे तत्व मिक्स होते हैं, बहुत सारे तत्व मिले होते हैं, इसे जटिल भोजन कहते हैं। और फिर जटिल भोजन से सरल भोजन में विघटित करना, मतलब जटिल भोजन को सरल भोजन में विघटित करके क्या उसके ऊर्जा की प्राप्ति करना, मतलब ऊर्जा की प्राप्ति कैसे होती है, जब ग्लूकोज से होती है। ग्लूकोज हमारे शरीर में <clears throat> पाया मतलब ज़रूरी होता है, तो जब ऊर्जा की प्राप्ति हो जाती है तो उसे क्या कहते हैं, पाचन की क्रिया कहते हैं। तो जटिल भोजन से सरल भोजन में विघटित करके जीवों के द्वारा, सजीवों के द्वारा यह कार्य होता है ना, तो जटिल भोजन को सरल भोजन में विघटित करके ऊर्जा की प्राप्ति करना क्या कहलाता है, पाचन कहलाता है, डाइजेस्टिव कहलाता है। तो यहाँ पे देखिए, तो सबसे पहले मैं आपको अंगतंत्र आगे मैं आपको फिगर के माध्यम से बता चुकी हूँ, तो यहाँ पे भी मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो चलिए देखिए, सबसे पहले क्या होता है, पहला तंत्र क्या होता है, मुंह होता है, जिसमें क्या पाई जाती हैं, लार ग्रंथियाँ पाई जाती हैं। फिर ग्रासनली, ग्रासनली एक, इसमें क्या होता है कि इसमें कभी पाचन होता ही नहीं है, इसमें पाचन नहीं होता है, पाचन होता नहीं है। तो ये केवल अंग तंत्र है एक तो पाचन का, लेकिन इसमें पाचन होता नहीं है। और ये क्या है, अमाशय है, ठीक, ये क्या है, अमाशय है। उसके बाद पक्वाशय, पक्वाशय में क्या होता है, यकृत और अग्न्याशय को ही क्या कहते हैं हम, पक्वाशय कहते हैं। अब यह है छोटी आंत, ये है बड़ी आंत और ये है गुदा द्वार, ठीक। तो आ, मुझे लगता है कि आप पाचन समझ गए होंगे, या फिर मैं आपको रिपीट करती हूँ कि जटिल भोजन को सरल भोजन में विघटित कर ऊर्जा की प्राप्ति करना क्या कहलाता है, पाचन कहलाता है। तो चलिए मैं आप, आपको अगले बार में मतलब कि मुख गुहा वाला स्टार्ट करती हूँ।
एक सेकेंड, हाँ, तो चलिए यहाँ पे देखिए मुख गुहा आ गया है, जिसे क्या कहते हैं, बक्कल कैविटी कहते हैं या माउथ कहते हैं। तो सबसे पहला इसका पॉइंट क्या है कि यह पाचन पाचन क्रिया का क्या है, पहला चरण है। तो अब आप तो जान ही गए होंगे कि यहाँ हम जब मुंह से भोजन करते हैं तो सबसे पहले हमारा भोजन जो मुंह में ही जाता है। तो ये बात जो है एकदम क्लियर है कि यह जो पाचन क्रिया है यह पाचन क्रिया का सबसे पहला चरण है, ठीक। It is the first process of our digestive system. तो है कि मुंह में तीन जोड़ी लार ग्रंथियाँ पाई जाती हैं, ठीक है। मुंह में कितनी जोड़ी लार ग्रंथियाँ पाई जाती हैं, तीन जोड़ी पाई जाती हैं। तो ये देखिए सब पहला नाम है सबलिंगुअल, उसके बाद है पैरोटिड, उसके बाद है सबमेंडिबुलर। तो ये जो पैरोटिड है ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। इसमें क्या होता है, फिर यहाँ पे देखिए लाल लाला रस या लाल ग्रंथि जिसे कहते हैं, इसमें कितने इतने इसमें चार एंजाइम्स पाए जाते हैं, ठीक। पहला है लाइसोजाइम, जो क्या करता है, बैक्टीरिया को नष्ट करता है, बैक्टीरिया को डिस्ट्रॉयड करता है, नष्ट करता है, जीवाणुनाशी जिसे कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दूसरा क्या है, टाइलिन। यह क्या करता है, स्टार्च का पाचन करता है। और इसमें एक और भी है डाइटेज, चार प्रकार थे ना, तो इसमें डाइटेज है जो क्या करता है, ये भी यही कार्य करता है, स्टार्च का पाचन दोनों करते हैं, मतलब कि उसे क्या कहते हैं, स्टार्च का पाचन, जैसे कार्बोहाइड्रेट को स्टार्च में एक्सचेंज कर, नहीं, स्टार्च को कार्बोहाइड्रेट में एक्सचेंज करते हैं। अब क्या है कि ग्यूकस, ग्यूकस क्या करता है कि भोजन को क्या बनाता है, चिपचिपा बनाता है, मतलब कि उसे एक गोले गोलीय संरचना बना के देता है जो यहाँ पे हमारी ग्रास नली में होके जाती है। तो चलिए यहाँ पे उसके बाद हम जान लेंगे। अब आया हमारा क्या अगला अगला पॉइंट आया क्या, ग्रासनली। तो ग्रासनली देखिए क्या होती है, सबसे पहले मैंने आपको बता ही दिया था कि ग्रासनली में भोजन का पाचन नहीं होता है। मुख गुहा से जो भोजन बन के यानी कि गोलीय संरचना में, तो इसे क्या कहते हैं, बोलस कहते हैं। बोलस के रूप में क्रमाकुंचन विधि द्वारा ग्रासनली से होता हुआ कहाँ पे पहुँचता है, आमाशय में पहुँचता है। तो ग्रासनली में सबसे पहला पॉइंट है कि ग्रासनली में भोजन का पाचन नहीं होता है। दूसरा है कि जो मुख गुहा से भोजन आता है वो किस रूप में आता है, बोलस के रूप में आता है। और फिर आते हुए हमारी ग्रासनली के ग्रासनली से होता हुआ कहाँ जाता है, आमाशय में पहुँच जाता है। तो चलिए अगला पॉइंट देखते हैं। अब आ गया आमाशय। आमाशय क्या है, आपको मैंने दिखाया था, आमाशय एक, एक सी आकार की संरचना होती है। यही क्या है कि आमाशय पाचन का तीसरा चरण है, ये तो है ही। जब ग्रासनली हो गया, मुंह हो गया, उसके बाद क्या हो गया हमारा आमाशय। इसके क्या होते हैं, तीन भाग होते हैं। पहला है कार्डियक, जिसमें क्या होता है H C L, H C L आप लोग जानते हैं कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जिसे कहते हैं, तो इसका निर्माण करता है, इसका निर्माण करता है और फिर भोजन को तोड़ता है, मतलब कि भोजन को तोड़ता मतलब होता है कि भोजन को छोटे-छोटे अणुओं में तोड़ देता है, विघटित कर देता है। और क्या कहता है, जो हमारे मुंह में बैक्टीरिया, मुंह में तो पहले हम लोग जब कूचे हैं, लार उसमें मिक्स हुआ है, तो कुछ ना कुछ तो बैक्टीरिया मर ही गए होंगे, और जो जितने बचे हैं वो कहाँ पे आते हैं, एसिड में आके क्या होता है, डिस्ट्रॉयड हो जाते हैं। वो ये मतलब कि ये जीवाणुनाशी है, हाइड्रो, और फिर भोजन को क्या करता है, तोड़ता है।
ये किसमें होता है? कार्डियक भाग में होता है, ठीक। अब यह है फंडिक, अगला पॉइंट है फंडिक, इसका दूसरा भाग, भोजन तीन से चार घंटे, मतलब इसका है कि भोजन जो है उस उस पार्ट में, उस पार्ट में भोजन जो है वो तीन से चार घंटे रहता है। फंडिक में भोजन तीन से चार घंटे तक रहता है। और इसमें एक रोम जैसी संरचना पाई जाती है, जैसे देखिए ये है ना, ये देखिए मैं आपको फिगर के माध्यम से बताती हूँ। पहला हो गया कार्डियक, जिसमें क्या निकला, एच सी एल निकला। दूसरा हो गया फंडिक, ठीक। अब इसी में ऐसे ऐसे करके थोड़ी रोम जैसे संरचना यहाँ पे पाई जाएगी, ठीक। जो क्या होता है, भूख जब हमें लगता है तो यही हमारे मतलब हमारे जो अमाशय को ऐसे चुभता है, तो हमें हमें तब प्रतीत होता है कि हमें क्या लग रहा है, भूख लग रहा है। और पहले के लोग कहते थे कि हमारे पेट में चूहा कूद रहा है, तो ऐसी कोई मतलब ऐसी बात है कि पहले के लोग इंटेलिजेंट थे, तो ये भूख लगने पे क्या करता है, चुभता है। अब है कि तीसरा पॉइंट आ गया हमारा पाइलोरिक, ठीक। तो पाइलोरिक क्या है, ये क्या करता है कि भोजन को, अब पाइलोरिक के बारे में आपको मतलब अगले पॉइंट में बताऊंगी, क्योंकि इसमें से जो पित्त, पित्त, पित्तरस निकलता है, अग्न्याशयी रस निकलता है, ये सब इसी, इसी के भाग में होता है। इसमें आपको बस अभी इस टाइम मैं इतना ही बताऊंगी कि ये क्षारीय भोजन जो यहाँ से अम्ल, अम्ल में हो, होता हुआ मतलब अम्लीय माध्यम है, तो अब यहाँ पे आएगा तो क्षारीय माध्यम हो जाएगा। किस प्रकार होगा मैं आपको आगे बताऊँगी। तो ये जठर, जठर ग्रंथि है, इसी में क्या पाया जाता है, जठर ग्रंथि पाया जाता है। तो जठर ग्रंथि में से रेनिन एंजाइम निकलता है, जो क्या होता है, दूध को फाड़ देता है। हम लोग दूध पीते हैं तो उसका पाचन कौन करेगा, तो दूध को फाड़ देता है। और आप लोग के लिए एक क्वेश्चन है कि दूध में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है, इसे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। और अगर आपको मेरी, मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो आप इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर ज़रूर कीजिए अपने दोस्तों के साथ कि उन्हें भी प्रॉफिट मिलता रहे। अब क्या है कि ये जो पेप्सिन है, पेप्सिन एंजाइम क्या करता है, प्रोटीन का पाचन करके इसे क्या करता है, पेंटोज में एक्सचेंज कर देता है, ठीक है। तो चलिए अगले पॉइंट पे आते हैं। अब क्या है ये पक्वाशय। अब पक्वाशय में दो चीज़, दो चीज़ मिली हुई है, कौन कौन सी, पहला यकृत और दूसरा अग्न्याशय। यकृत कैसा था, ऐसे त्रिभुजाकार था, और जो अग्न्याशय था वो पत्ती के समान था। हम्म तो चलिए देखिए यकृत, सबसे पहले आया यकृत। यकृत जो रंग होता है इसका कि, किस कलर का होता है, लाल या भूरा, मतलब दोनों कलर मिक्स होते हैं। इसका आकार क्या होता है, त्रिभुजाकार होता है। ये हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि मानी जाती है, इस ग्रंथि मानी जाती है। और फिर ये इसी में क्या होता है, पित्ताशय होता है। और पित्ताशय क्या करता है, पित्तरस, पित्ताशय जो है वो पित्तरस को एकत्रित किए रहता है। पित्ताशय पित्तरस को एकत्रित किए रहता है, ठीक है। तो ये देखिए इसका जो पित्तरस, पित्तरस का जो वो वैल्यू है, पीएच वैल्यू है, वो क्या होता है, सेवन पॉइंट सेवन, इसीलिए ये क्या होता है, क्षारीय होता है, ठीक है। अब यहाँ पे ये क्या करता है, कोलेस्ट्रॉल को तोड़ता है, आयरन के अणु को, मतलब अब आयरन तो ऐसे खड़ा खा नहीं लेंगे भोजन में, जैसे पालक खाएँ तो उसमें आयरन पाया जाता है, ठीक। तो आयरन को क्या करता है, ये छोटे छोटे अणुओं में विघटित कर देता है, तोड़ देता है। और यह क्या अम्लीय माध्यम को क्या करता है, क्षारीय माध्यम। अब देखिए यहाँ पे आपको मिल गया ये पॉइंट कि यही जो पित्तरस है वो अम्लीय माध्यम, मतलब कि भोजन जो होता है वो अम्लीय माध्यम में होता है, उसे क्षारीय माध्यम बनाता है। अब आया हमारा अगला पॉइंट अग्न्याशय, जिसे क्या कहते हैं, पैनक्रियास कहते हैं।
इसकी संरचना किस प्रकार होती है? पत्ती के आकार की होती है। पैनक्रिएटिक जूस मीन्स होता है अग्न्याशयी रस, इसका क्या करता है? स्राव करता है। ये भी क्या है? एक प्रकार का रस है। अब है कि पीएच वैल्यू इसकी कितनी होती है? Seven point five to seven point eight. इसकी पीएच वैल्यू होती है सात दशमलव पाँच से सात दशमलव आठ के बीच। इसलिए ये भी क्या होता है? क्षारीय होता है। क्या होता है? क्षारीय होता है, ठीक। अब ये भी जब क्षारीय है तो ये भी क्या करेगा कि भोजन के अम्लीय माध्यम को क्षारीय माध्यम में बनाएगा। इस त्रि, ये तीन प्रकार का होता है। सबसे पहला ट्रिप्सिन है, फिर एमाइलेज है और फिर लाइपेज है। ये तीनों मिलकर क्या करते हैं? वसा का पाचन करते हैं और इसे वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल में एक्सचेंज कर देते हैं। ठीक है, आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लग रही होगी। चलिए हम अगले पॉइंट में आते हैं। तो अब आया हमारा क्या? छोटी आंत। छोटी आंत आया तो छोटी आंत मैंने आपको बताया था कि इस प्रकार से संरचना बनी हुई थी और ये तो ये हो गई बड़ी आंत, ठीक। और इसके अंदर इस प्रकार ऐसे मुड़ी मुड़ी ऐसी संरचना थी, हम्म, जिसे हम क्या कह रहे थे? बड़ी आंत कह रहे थे, छोटी आंत कह रहे थे। तो अब देखिए ये कितने प्रकार का होता है? तीन प्रकार का होता है। तीन प्रकार का होता है। सबसे पहला क्या है? ग्रहणी। ये सारे जो कार्य हुए हैं ना, मतलब जो क्षारीय माध्यम में बदला है वो वो किसमें बदला है? ग्रहणी में। ग्रहणी में सारे कार्य हुए हैं। अब क्या है? जेजुनम। उसके बाद तीसरा क्या है? इलियम। अब यह है क्या, जब इसमें आता है छोटी आंत में जब भोजन आता है वो किस रूप में आता है? चाइल्ड। देखिए पहला मैं आपको बताई थी कि जो भोजन था वो बोलस के रूप में आया था। उसके बाद जो आमाशय में भोजा भोजन पहुंचा वो किस रूप में था? काइम के रूप में था। और जब अब छोटी आंत में जब भोजन आ रहा है तो इस ये किस रूप में आ रहा है? चाइल्ड के रूप में आ रहा है। ठीक है, इसमें मतलब ये छोटी आंत होती है ना, उसमें इस प्रकार जब अब ऐसे इसका पाइप होता है ना, ऐसे करके मुड़ा मुड़ा, तो इसमें ये जो डबल डबल मतलब ऐसे होता है ना, तो इसमें क्या होता है, छोटे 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 ऐसे रोम जैसी क्या होती है, संरचनाएँ पाई जाती हैं, जिसमें क्या होता है कि ग्लूकोज और प्रोटीन मतलब अच्छे अच्छे चीज़ों का कार्बोहाइड्रेट जो हमारे शरीर के लिए क्या होते हैं, आवश्यक होते हैं, उनका क्या करता है, यही जो ये छोटी छोटी संरचनाएँ होती हैं वो सब क्या करती हैं, भोजन का अवशोषण, मतलब कि भोजन में जो पोषक तत्व होते हैं उनका अवशोषण कर लेती है, मतलब उसे ले लेती है और उसे कहाँ डाल देती है, ब्लड में डाल देती है, और फिर ये सभी कोशिकाओं तक पहुँच जाती है, जिससे हमारा जो जो, जो फिर हमें ऊर्जाओं की प्राप्ति होती है। तो यहाँ पे हो गया हमारा क्या, छोटी आंत हो गया। अब आया बड़ी आंत। अब देखिए बड़ी आंत आ गया, इसे कहते हैं बिग इंटेस्टाइन या लार्ज इंटेस्टाइन। इसमें क्या होता है कि अब देखिए यहाँ पे हमारा जो भोजन है वो कैसा हो गया है, मतलब पोषक तत्व विहीन हो गया है, मतलब उसमें पोषक तत्व अब नहीं है। तो अब इसमें क्या बचा, जल बचा। तो बड़ी आंत में क्या होता है, जल का अवशोषण होता है। अब जितने भी जल जल बचे होंगे वो बड़ी आंत में क्या कर लिए जाएंगे, ले लिए जाएंगे। और फिर यहाँ आया उसके बाद गुदा द्वार, जिसे एनस वहाँ पे लिखा हुआ था, एनस, उसे कहते हैं गुदा द्वार। अपशिष्ट पदार्थ, अब ये हमारा क्या हो गया, अपशिष्ट पदार्थ हो गया, क्योंकि ना इसमें कोई पोषक तत्व है ना ही इसमें कोई जल है, ये हमारे हमारे जो शरीर है वो उसके लिए हानिकारक हो सकता है, इसलिए ये अपशिष्ट पदार्थ के रूप में आया है। तो इसका निष्कासन ज़रूरी है करना। तो यहाँ पे इसका निष्कासन हो जाता है। तो मुझे जहाँ तक लगता है कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो चलिए हम एक बार आपको रिपीट करा देते हैं।
फिगर के माध्यम से। तो देखिए अब देखिए यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम अपने माउथ से क्या किए, भोजन को ग्रहण किए। हमारे माउथ में बहुत सारे क्या पाए जाते हैं, तीथ पाए जाते हैं। बहुत सारे क्या पाए जाते हैं, तीथ, और बहुत सारे मतलब होते हैं थर्टी टू तीथ्स, ठीक। हमारे जो मुंह में थर्टी टू तीथ्स पाए जाते हैं। इसमें क्या होती है, लार ग्रंथियाँ होती हैं। अब लार ग्रंथियों के बारे में मैंने आपको आगे बता दिया है कि किस प्रकार कितने एंजाइम्स होते हैं, कितनी ग्रंथियाँ होती हैं, उन सभी के बारे में मैंने आपको बता दिया है। उसके बाद ये मैंने आपको ये भी पॉइंट बताया कि ग्रास नली में भोजन का पाचन नहीं होता है। उसके बाद आया आमाशय। आमाशय में तीन भाग थे, जिसमें से पहले में एच सी एल निकल रहा था, दूसरे में रोम जैसी संरचनाएं थी, और फिर उसमें क्या हो रहा था कि तीन से चार घंटे भोजन वहाँ पे रहता है। और फिर उसके बाद आया था पाइलोरिक, उसके बाद आया था ये देखिए यकृत में से क्या निकला, पित्तरस निकला, और ये क्या हुआ, पित्ताशय में एकत्रित हो गया। और फिर यहाँ से पैनक्रियाज से निकला, पैनक्रियाटिक जूस निकला। स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या हुआ कि भोजन भोजन में पोषक तत्वों का अवशोषण कर लिया गया। और ये किसे किसने किया, विलाई, विलाई ने किया। और ये जो संरचना ऐसे बनी हुई थी उसमें, इसे कहते हैं विलाई, उसी ने क्या किया, भोजन का अवशोषण किया। अब क्या है कि लार्ज इंटेस्टाइन, इसमें क्या हुआ, जल का अवशोषण हुआ, अपेंडिक्स, रेक्टम और एनस के द्वारा क्या हुआ, हमारा जो भोजन है मतलब अपशिष्ट पदार्थ, जिसे अपशिष्ट भोजन कहते हैं, वो क्या हुआ, निष्कासित हो गया, ठीक है, निकल गया। तो अब हमारी ये पाचन की क्रिया समाप्त हो गई है। तो thank you for watching. और फिर आपको मेरा चैनल का नाम पता ही है, नो अबाउट ऑल, सभी के बारे में जानकारी आपको मिलेगी। तो इसे मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और क्या कीजिए, कमेंट कीजिए कि आपको जो भी ना पसंद आया हो, मतलब या फिर जो भी आपको टॉपिक ना समझ में आया हो उसके बारे में आप कीजिए शेयर। और फिर उसके बाद क्या कीजिए, आप शेयर कीजिए, ठीक है, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के पास कि उन्हें भी जानकारियाँ क्या मिलती रहें, प्राप्त होती रहें, ठीक है। तो thank you for watching guys.